सी और C++ programming करने के लिए सबसे best software developer C++ होता है। हम लोग इस पूरे कोर्स में Developer C++ compiler को यूज़ कर रहे होंगे। Developer C++ compiler के बहुत सारे एडवांटेजेस हैं जिन्हें आने वाले वीडियोस में स्टडी करेंगे। ये सॉफ्टवेयर इस कोर्स में दिया हुआ है जिसे आप यूज़ कर सकते हैं। सी और C++ programming करने के लिए स्टूडेंट कम्युनिटी में Turbo भी यूज़ किया जाता है। यदि आप Turbo यूज़ करने के बारे में सोच रहे हो तो ये सॉफ्टवेयर भी इस कोर्स में दिया गया है जिसे आप यूज़ कर सकते हैं। अब चलिए हम लोग developer C++ compiler software और Turbo C++ compiler software को इंस्टॉल करना सीखते हैं। Developer C++ software install करने के लिए कोर्स के साथ दिए हुए सॉफ्टवेयर को डबल क्लिक कीजिए और ओपन कीजिए। यहाँ लैंग्वेज डायलॉग बॉक्स को ओके कीजिए, फिर यहाँ I agree, next और फिर इंस्टॉल कीजिए। अब ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गया है। इसे ओपन करने के लिए आप developer C++ software search कीजिए और क्लिक कीजिए। अब हम लोग यहाँ पे हेलो वर्ल्ड प्रोग्राम बना सकते हैं। फाइल पे क्लिक कीजिए, न्यू पे सोर्स फाइल, और अब हम लोग यहाँ हेलो वर्ल्ड प्रोग्राम बनाएंगे। इसे बनाने के लिए टाइप कीजिए। जब प्रोग्राम टाइप हो गया हो तब इसे आप अपने डिजायर लोकेशन hello.c name से सेव कीजिए। अब इसे कंपाइल और रन कर सकते हैं या फिर कंपाइल और रन एक ही साथ कर सकते हैं। यहाँ आप आउटपुट देख सकते हैं स्क्रीन पे, hello welcome to the C programming language print किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इस प्रोग्राम को समझेंगे। अब चलिए Turbo C++ software को इंस्टॉल करना सीखते हैं। Turbo C++ software install करने के लिए कोई इंस्टॉलर रन करने की ज़रूरत नहीं है। ये सॉफ्टवेयर केवल कॉपी और पेस्ट करने से ही रन कर सकता है। इस कोर्स में दिए हुए Turbo C++ software zip file को ओपन कीजिए। Turbo C3 folder को सी ड्राइव में ड्रैग करके कॉपी कीजिए और ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गया। अब इस सॉफ्टवेयर को रन करने के लिए सी ड्राइव के Turbo C3 folder के अंदर Turbo C++ folder को ओपन कीजिए और Turbo C++ for Windows eight dot E X E file को डबल क्लिक करके रन कीजिए। फुल स्क्रीन ओपन करना है या नहीं, चेकबॉक्स को चेक करके बटन क्लिक कीजिए।
अब जो प्रोग्राम Developer C++ में बना था उसे Turbo में ओपन करते हैं या फिर टाइप कर सकते हैं। जब प्रोग्राम टाइप हो गया हो तो इसे सेव कीजिए। अब चलिए इसे कंपाइल करते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ वार्निंग आ रहा है। इसे रिजॉल्व करने के लिए हमें रिटर्न ज़ीरो टाइप करना होगा। जब रिटर्न ज़ीरो टाइप हो गया हो तब आप फिर से कंपाइल कीजिए और फिर रन कीजिए। अब आप रिजल्ट नहीं देख पा रहे हैं क्योंकि ये आउटपुट आने के सडन बाद क्लोज हो जा रहा है। इसे रिजॉल्व करने के लिए प्रिंट एफ लाइन के बाद गेट सी एच फंक्शन का यूज कीजिए। अब फिर से कंपाइल कीजिए और फिर रन कीजिए। अब आप रिजल्ट देख रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि Developer C++ में लिखा हुआ प्रोग्राम ज़्यादा शॉर्ट और इजी है और इसी प्रोग्राम को Turbo में रन करने के लिए थ्री लाइन कोड एक्स्ट्रा टाइप करना पड़ा। आप इस कोर्स में बताए गए किसी भी प्रोग्राम को Turbo में रन कर सकते हैं।